हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल pk Tech में। दोस्तों, जब भी आप whatsapp पर किसी को मैसेज भेजते हो यार, तो वो पता चल जाता है कि आखिरकार उस बंदे ने देखा है या नहीं देखा है। वो आपको ब्लू टिक के जरिए पता चल जाता है कि आखिरकार उसने मैसेज मेरा देख लिया है। मान लीजिए मैं किसी बंदे को या बंदे को मैसेज भेजता हूँ तो कुछ समय बाद ही हमारे मैसेज पर नीचे की ओर ब्लू टिक का साइन आता है, जो कि हमको ये इंडिकेट करता है मेरे दोस्त कि आपका जो मैसेज है उसके द्वारा देखा जा चुका है। मगर अगर आप चाहते हो कि यार अगर उसी तरह आपको भी कोई मैसेज करे और पता ना चले कि मैं उसका मैसेज देख चुका हूं, तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए होने वाली है एकदम जबरदस्त। चलिए वो कैसे करना है सेटिंग मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, इसलिए बने रहिए शुरू से लेकर एंड तक। देखिए सबसे पहले करना क्या है मेरे दोस्त कि अगर आप चैनल पर पहली पहली बार विजिट किए हो मेरे दोस्त, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए।
दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो मैं अपने वाले स्क्रीन पर आ चुका हूं मेरे यार। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सिंपली वे में कैसे कर सकते हो ब्लू टिक अपने ऑफ कर सकते हो। चलिए आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए मैं आपको दो ट्रिक बताऊंगा। पहली ट्रिक क्या है, क्या कहती है, आपको अपने whatsapp पर चले जाना है। whatsapp पर जाने के बाद मेरे यार आपको सिंपली वे में क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट्स आपको देखने के लिए मिलेगा, आपको तो थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है राइट कॉर्नर में। राइट कॉर्नर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सेटिंग आएगी, ठीक है ना। सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपके सामने अकाउंट्स पर जाना है। आपको कहाँ जाना है मेरे यार, अकाउंट में जाना है। अकाउंट में जाने के बाद आपको प्राइवेसी में जाना है। प्राइवेसी में जाने के बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन जो आएगा रीड रेसिपेंट, आपको क्या करना है मेरे यार, ये आपके में ऑन होगा, ठीक है ना। ऑन होगा तो आपको इसको क्या कर देना, ऑफ कर देना। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे, बात सुन लीजिए पहले, अगर आप इसको ऑफ कर दोगे मेरे यार तो ना तो ब्लू टिक उसको शो होगा जिसको आप मैसेज भेजे हो, और ना ही आपको शो होगा जहां से मैसेज आ रहे हैं। याद रखिए दोनों ही तरीके से आपको, दोनों ही लोगों को, यानी जिससे बात हो रही है ना उसको शो होगा और ना ही आपको शो होगा ब्लू टिक। इसलिए थोड़ा एक कन्फ्यूजन है मेरे यार, ठीक है ना। क्या है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। अब आपको करना क्या है, आप कुछ ऐसी सेटिंग करिए कि उसको पता ना चले और मतलब जो है ब्लू टिक जो है केवल और केवल मुझे शो ना हो, बाकी उसको शो हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसको शो ना हो बाकी मुझे शो हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसके आपको करना क्या है, आपको चुपके से किसी का मैसेज देखना चाहते हो तो आपको ये सेटिंग करने की जरूरत नहीं है, आप इसको ऑन ही रहने दीजिए। अब आपको बैक आना, बैक आने के बाद मेरे यार आपको यहाँ पे सिंपली में अपने फ़ोन को एरोप्लेन मोड पे कर देना है। क्या कर देना है मेरे यार, एरोप्लेन मोड पे कर देना है। एरोप्लेन मोड पे करने के बाद आपको अपने बैक पे आना है। बैक पे आने के बाद आप अपने whatsapp पर जाइए। whatsapp पर जाने के बाद आप जिसका भी चैट देखना चाहे तो सिंपली में चैट देख लीजिए, और चैट देखने के बाद ही आप जो है उसको शो नहीं होगा कि आपने उसका, यानी उसको ब्लू टिक शो नहीं होगा कि आपने उसका मैसेज देख लिया है मेरे यार। बिल्कुल बहुत आसान सी ट्रिक थी। उसके बाद जब आप उसका मैसेज देख लो, उसके बाद आप क्या करिए, अपना एरोप्लेन मोड एडजस्ट कर लीजिए और आप अपने डाटा नेटवर्क मोबाइल को इस्तेमाल करिए, कोई दिक्कत नहीं मेरे यार। बहुत आसान भी में यार, बहुत अच्छी ट्रिक थी दूसरी वाली। मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी मेरे यार। पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you so much.
मैं आशा करता हूं यार कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आई हो मेरे दोस्त, वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हो। मैंने इस वीडियो में आपको दो ट्रिक्स बताई हैं कैसे आप अपने whatsapp का ब्लू टिक को हाइड कर सकते हो बहुत ईजी वे में। अगर आपको ये नॉलेजेबल लगा हो मेरे दोस्त तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। Thank you so much.